नमस्कार आप देख रहे हैं एक्सपोज इंडिया आए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर पंजाब में चुनाफ से पहले कॉंग्रिस को एक और बड़ा जटका तीन और पार्शद आमाद्मी पार्टी में हुए शामिल पंजाब में आज प्रधान मंत्री मोधी की तीसरी चुनावी रैली अब ओहर में जनसभा को करेंगे संबोधित बुंदेल खण में परचार करेंगी मायवती बांदा और चित्रकूट में बासपा सुप्रीमो की रैली हिजाब कोई बच्ची मर्जी से पहनते नहीं मैं भगवा किसी पर थोपता नहीं बोले सीम योगी यूक्रेन पर हमला करने की धमकी को रूस ने लिया वापस हिजाब विवाद पर बोले असम के मुखे मंत्री हेमन बिस्वा सर्मा कहा बताएं हिजाब जरूरी है या सिक्षा अखले शिप्पाल पर सीम योगी का निशाना बोले लूट में चाचा भतीजा दोनों बराबर भारत में थम रही है कोरोना की रफ्तार 24 घंटों में 50,000 से भी कम केस आये सामने कुशिनगर में मातम में बदली शादी की खुशियां रस्म के दोरान कुवे में गुडने से बच्चों समें 13 लोगों की मौत ब्राजीलियन फूटबॉलर रॉबिन हो गैंगरेप का दोशी करार जारी हुआ आरेश फॉरेंड ब्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने कुशी नगर हुए हाथसे में ट्वीट कर जताया दुख रूस युक्रेइन विवात पर अमेरिका को उमीद, रूस के हमला करने पर अमेरिका के पक्ष में खड़ा होगा भारत एर विस्तारे की फ्लाइड की दिल्ली में एमर्जेंसी लेंडिंग, 146 यात्री थे सवार अमेरिका ने कहा रूस ने युक्रेइन के बॉर्डर पर 7,000 सेनिक तैनात किये अजीट दोबाल के घर के अंदर घुसने का प्रयास करने वाले शक्स को लेकर माइंड कंट्रोल का अंगल आया सामने पंजाम में प्रयंका गांधी की जनसभा, पठान कोट में रैली करेंगी कॉंग्रिस माहसचीव दॉक्तर मनमोहन सिंग की चुनावी एंट्री वीडियो के जरिये बोले पूर्व पीम की पीम मोधी का राष्ट्रवाद नकली है चीनी सेना भारत्य जमीन पर बैठी है मुलायम सिंग यादव आज करहल के चापरी में जनसभा को संबोधित करेंगे चन्नी के यूपी बिहार के भाईये वाले बयान को लेकर सियासत गर्माई बिहार के बुख्यमंत्री नितिश कुमार बोले कि हमें आज चरे होता है कि लोग ऐसा कैसे बोल देते हैं अमेरिका संग आखरी चरण में पहुँचा एराइन परमाणू समझोता जल्दी फैसले की उमीद भारत बनाम वेस्ट इंडीस के पहले टीट्वेंटी मुकाबले में भारत ने 6 वेकेट से जीत हासिल की डेब्यूटांट रवी बिश्नोई ने 2 वेकेट जटके झाल